पार्टी जंदा पार्टी रैपूर उत्तर की प्रत्याशी पुरंदर मिश्रा ने गुरुवार को उत्तर विधान सभा छेतर में दौरा कर जन संपर का भ्यान तेज कर दिया है और मद्दाताओं के बीच जाकर अपने लिए समर्थन मांग रहे हैं विधान सभा 2023 चुनाव में प्रत्याशियोंने कमर्क कसली है और सगन जन संपर्क प्रारंभु भी कर दिया है इसी कड़ी में रैपूर उत्तर विधान सभा से भाजपा प्रत्यासी पुरंदर मिश्रा भी प्रचार प्रसार में पीछे नहीं है भाजपा के रैपूर के उत्तर के प्रत्यासी पुरंदर मिश्रा गुरुवार को चेतर में आयोजित बैठक में शामिल हुए जहां मंडल, सदस्यों और पदा दिकारियों ने गरम जोसी से उनका स्वागत किया है इस दौरान मिश्रा ने कहा है कि छेतर की जनता ने भ्रष्ट कॉंग्रेस सरकार को उखाड़ फेकनी का संकल्प लिया है और प्रदान मंत्री आवाज के समिश्या पीने के पानी का समिश्या अगले के पाज़ेंगे पांस साल तो कांग्रेस सोय अथा कुछ काम हमें निए Wathira Saab, जन्ता के बीच में जा रहे है तो क्या प्रमुक मुद्दे जन्ता बार बार आपको बुररी कि यह समस्या है वो समस्या है उसके बारे में. पानी का पाइसा सुपीर्ट होगे इर णल जल का उसको नी बना रहा है तो जन्ता को क्या चाहिए तो इसलिए भईया खाली हावा हावाई सरकार है लूठेरा सरकार है चाकुबाजी सरकार है रेद माफिय सरकार है कोईला माफिय सरकार है जहां जो कर लेकम कांग्रेस करेगा और हम सनातम दर्मे की लाइन में चलने वाले लोग राम जी की पार्टी है मोधी जी की पार्टी, लाइन में चलने वाले नियम में चलने वाले नित्रा में चलने वाले, मद्दाताओं के अनुरूप हम चलने वाले लोग हैं, इसलिए उत्तर विधानसभा को हम जितेंगे, और हमारा यहां से विधाय, विधानसभा में जागे, मद्दाताओं से यह कि सब लोगों के बीच में अच्छे व्यभार के साथ में मिल रहे हैं चुनाव जो है भारती जन्ता पार्टी शत प्रतिशत जीत रही है कारण बड़ा साफ है कि सब लोगों के बीच में अच्छे व्यभार के साथ में मिल रहे हैं चुल रहे हैं और लोगों के सब जानते हैं कि सनातन दर्म के प्रतिश हमर्पित व्यक्ति और वो भी जिसने की जगनात मंदीर का यहां पर निर्मान कराया है जवननात मंदीर के मेनेजिंग डिरेक्टर भी है तो निश्चित तोर पे और सबसे यह बात महतोपुणी है कि सरल है साहज है और इसलिए हर कोई यह सोच रहा है कि ने भी ठीक है पुरे चारो मंडल के अंदर हमने पुरी विधान सभा के 22 वार्डों के अंदर एक जो प्रिम इसका पाँच साल का कारी जो है सिर्फ कारेकाल में यही था कि नमस्ते चोग बना दो और खेल खताम यह चोटा भी काम किसी भी इंसान का ऐसा एक भी इंसान नहीं है जो बोल सके पुल्दीर जुनेजा जी सौयम जो है हाउसिंग बोर्ड के चेर्मन रहते हुए जो दो सो क इन को दबाई